सैनिक कॉलोनी में बंद मकान में हुई चोरी के मामले में गिरफ्तार दो आरोपियों को किया कोर्ट में पेश, भेजा जेल। Churu की कोतवाली पुलिस ने सैनिक कॉलोनी स्थित बंद मकान में मार्च 2023 में हुई चोरी के मामले में गिरफ्तार दो आरोपियों को रविवार को कोर्ट में पेश कर जेल भिजवा दिया है। दोनों आरोपियों को फतेहपुर के उप कारागृह से प्रोडक्शन वारंट पर गिरफ्तार किया गया था। कोतवाली एएसआई गिरधारी लाल सैनी ने बताया कि सैनिक कॉलोनी निवासी अट्ठावन वर्षीय राजेश कुमार ने 10 मार्च 2023 को कोतवाली थाने में मुकदमा दर्ज करवाया था कि वह अपने परिवार सहित निजी काम से बाहर गया था। पीछे से अज्ञात चोरों ने घर का ताला तोड़कर चोरी की वारदात को अंजाम दिया। रिपोर्ट में बताया गया है कि जब उन्होंने पड़ोसी के घर में लगे सीसीटीवी में देखा तो तीन अज्ञात चोर स्कूटर से घर में घुसते और चोरी का सामान साथ लेकर बाहर निकलते दिखे। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू की, जिसके बाद कोतवाली पुलिस ने चोरी के इस मामले में फतेहपुर उप कारागृह से प्रोडक्शन वारंट पर भादरा निवासी 22 वर्षीय शमशाद और राजपुरा गांव के 26 वर्षीय जावेद को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उन्हें न्यायिक अभिरक्षा में जेल भिजवा दिया गया। उन्होंने बताया कि दोनों आरोपियों ने रामगढ़, बिसाऊ, फतेहपुर और Churu में चोरियों की वारदात को अंजाम दिया था।
ये सैनिक कॉलोनी में माह मार्च में चोरी की थी, उनको जिनको दो को गिरफ्तार किया गया है। एक शमशाद निवासी भादरा व दूसरा जावेद निवासी राजपुरा को आज न्यायालय में पेश किया गया, जो श्रीमान न्यायालय ने जैसी फरमाया गया, जैसी फरमाने पर दाखिल कारागृह जिला Churu किया गया।